दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊं की सप्नों का मतलब हम सभी जब भी सोते हैं जब भी निद्र अवस्ता में होते हैं तब उस दोरान हमारे बन पर हमारे मस्तिक पर एक ऐसी छवी एक ऐसा पिक्चर चल रहा होता है जो बिलकुल वास्तिविक जैसा लगता है बहुत ही सरल और आम बोलचाल के भासा में यदि बोला जाए तो सपने जब भी हम देखते हैं तो ऐसा लगता है जैसे हम खुली आखों से अपने आगे चलती वी जिन्दकी को देख रहा हैं जिस तरह हम खाते हैं पीते हैं किसी से लड़ाई देखते हैं बंदर को देखते हैं जुगनू दिखाई देता हैं उड़ते में देखते हैं उसके अहसास को जिस तरीके से हम खुली आखों से अनुभव कर सकते हैं ठीक उसी तरह सपने हमें बंद आखों में भी वास्तिव जैसा जीवन का एहसास कराते हैं जीवन की कुणू तिद्धे ये चोटे-चोटे कीरे हमारे आम जिन्दगी में इधर उधर आप रोजाना देखते होंगे अपने घरों में देखते होंगे आसपार देखते दोस्तों पहले तो आपको ये बात जानना बहुत जरूरी है कि हर सपना कुछ न कुछ संकेत देता है, हर सपने का कुछ न कुछ मतलब होता है, जैसे कि आप सभी को पता होगा, जब अबराहम लिंकंग की मृत्ति हुई थी, तो उससे ठीक चार दिन पहले उन्हें एक सपना जिसमें उन्होंने इस बात को देखा था, कि उनके मृत्ति हो गई है, और उनके आस पास बहुत सारे लोग खड़े हैं, अबराहम लिंकंग ने इस बात का जब जिक्र किया, तब कभी किसी ने नहीं सोचा होगा, कि आने वाले समय में सच मुझ में ऐसा कोई घटना घटने वाला है, या ऐसी कोई परिस्तिती होने वाली है, अबराहम लिंकंग के इस तरह के सपने आने के ठीक चार दिन बाद उनके मृत्ति हुई, और बिलकुल जैसा उन्होंने सपने में देखा था, जिस परिस्तिती में देखा था, वैसे ही परिस्तिती में सारे लोग खड़े वैसे ही तरीके से उनकी साथ सज्जा की गई थी और उनके अंतिम संसकार के तैयारी की जा रही थी, तो ये बहुत ही वास्तिविक्ता से जुडवा चीज होता है, बस हमें ध्यान देने की जरूरत है, अक्सर हम नजर अंदाज कर देते हैं, जिसकी विचे से आने वाले समय सपने में क्या घटित होने वाला है, उसके बारे में हम गहराई से नहीं जान पाते हैं, आईए जानते हैं, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं, आप सभी उमीद करती हूँ, आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे, और आप सभी के उत्तमभविज्य की कामना करते हैं, आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ, दोस्तों, यदि आपने सपने में छिपकली देखा है, तो ये एक असुब स्वपन आम तौर पे माना जाता है, आपको सपने में छिपकली किस तरह से दिखाई दे रहे हैं, ये इस बात पर इसका रहस्य चुपावा होता है, अक पास चोड़ी की घटना हो सकती है, लेकिन अगर छिपकली डढ़ कर भागते वे नजर आए, तो ये सुब संकेत होता है, मधुमक्ही को यदि आपने सपनों में देखा है, मधुमक्ही से भढ़ावा छत्ता दिखाई दे जाए, तो ये बहुत ही सुम होता है, इस से आपके परिवार में एक जूटता बनी रहेगी, और अगर मधुमक्ही फूल पर बैठी दिखाई दे, तो इसका मतलब है आपके वेपार में आपको नुकसान होने वाला है, सपने में यदि आपको भावड़ा दिखाई देता है, तो इसे असोब सुपन मानते हैं, इसके दिखने क परिस्तिती पर नेर्वर करता है, अगर आपको ये सपने में दिखाई दे, तो इसका मतलब है कि आपके बहुत बड़ी जिम्मेदारी आने वाली है, जिससे आपका मान सवान भढ़ेगा, साथ ही आपको काड़ियों में सफलता भी मिलेगी, सपने में अगर बिच्चु अगर आपको सपने में बंदर दिखाई दे जाए, या किसी भी तरह का मन मोटाओ होगा, ये इस बात की ओड़ भी संकेत करता है, ये आपको सपने में जुगन दिखाई देता है, तो समझ ले जीवन में कठिन समय आने के ओड़ ये इसारा है, और ये आपको टिध्धा, ज आज के यह जानकरी आप सभी को बहुत अधिक पसंद आई होंगे ऐसी और भी जानकरी के लिए हमारे चैनल पे आप बने रहें अगले वीडियो में एक नई जानकरी के साथ पिर्चे मिलोंगे तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों